रेडियो खाची, 90.4 FM, मैं उर्वशी, राची विमन्स कॉलेज के हिंदी विभाग की विभागा द्यक्षु हूँ। आज मैं अपने विद्यार्थियों से धुमिल की कविता मोची राम पर बात करना चाहती हूँ। धुमिल की कविता मोची राम एम्मे के सिमिस्टर चार के पाठिक्रम में शामिल है। धुमिल की यह कविता मोची राम काल सा पेक्ष कविता होते हुए भी काल की सीमा का अतिक्रमन करती कविता है। काल का यह अतिक्रमन भी इतिहास के भीतर ही संभव होता है। यह धुमिल के समय के भीतर और बाहर, पीछे और आगे का काल है। यह इतिहास का वहर उपक है जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। वर्ग समाज के गहराते अंतर विरोधों के बीच मोची राम जीवन जीने के तर्क की तरह मौजूद है। जाहिर सी बात है कि धुमिल ने मोची राम को चुना ही इसलिए है कि वह साधारन सा चरित्र, इतिहास का नाम आलूम सा चरित्र, मनुश्य के जीवन के संगहर्ष को, उसकी मानवियता और संवेदन शीलता को प्रतिरोध के भाव के साथ बेखट के कह सकता है। इस मोची राम के पास कवी जाते हैं और इसी मोची राम से वह उसके जीवन अनववो को पाते हैं। जो मेरे सामने मरमत के लिए खड़ा है। मोची राम अपने आत्म विश्वास को कहीं से भी कमजोर नहीं करता है। एक गैर बरावरी की विवस्था में जहां तमाम तरह की भेदकारी दिवारे हैं और जहां भेदभाव के कारण अनेक समस्याओं से मनुष्य घिरा हुआ है। वहां मोची राम के लिए इस भेद के कोई माईने नहीं है। उसके लिए सभी बरावर है। पर ऐसा नहीं है कि मोची राम को भेदभाव मालूम नहीं है। वह अपने पेशे से जुड़कर ही वह भेद भाव वर्ग भेद को देखता है यहां तरह-तरह के जूते आते हैं और आदमी की अलग-अलग नवैयत बतलाते हैं सबकी अपनी-अपनी शक्ल है अपनी-अपनी शैली है जाहिर है कि कवी एक वर्ग विभक्त समाज में रह रहा है और मोचीराम भी इसी वर्ग की उपज है यहां तरह-तरह के जूते आते हैं जिनके द्वारा अलग-अलग व्यक्ति की उनके वर्ग की पहचान होती है जूतों की हालत और उनकी बनावट से ही उनके पहनने वालों की आर्थिक हैसियत का पता चलता है मसलन एक जूता है जूता क्या है चक्तियों की थैली है इसे एक चेहरा पहनता है जिसे चेचक ने चुग लिया है उस पर उम्मीद को तरह देती हुई हसी है जैसे टेलिफोन के खंबे पर कोई पतंग फसी है और खड़ खड़ा रही है मोची राम के लिए या विकट इस्थिती है उसकी मना इस्थिती का या कठिन चन है उसे ऐसा जूता सुधारना है जो सुधारने के लायक नहीं है वह इतनी बार सुधारा जा चुका है कि उसे सुधारने के पैसे देना ठीक नहीं है या उस आदमी का जूता है जिसकी हैसियत ही नहीं है कि वह नया जूता खरीच सके इसलिए मोची राम कहते हैं बाबुजी, इस पर पैसा क्यों फूखते हो? मैं कहना चाहता हूँ, मगर मेरी आवाज लड़ खड़ा रही है. मैं महसूस करता हूँ भीतर से एक आवाज आती है. कैसे आदमी हो? अपनी जाती पर थूखते हो? धुमिल साठो त्री हिंदी कविता की कवी है. जब स्वाधीनता से की गई, सारी आशा आकांचाएं ध्वस्थ होने लगी थी. आजादी से मोह भंग होने लगा था. सभी जगा बिगाड पैदा हो गया थे. धुमिल की कविता आक्रोश और विद्रोग की कविता है. सामाचिक मुल्यहींता की इस्थिती निरंतर बढ़ रही थी और कोई किसी के अनुशासन में नहीं रह गया था. न सत्ता न जन्ता. सात्वे दशक की अराजक होती इस्थितियां इसी का संकेत करती हैं. इस कविता में आजादी के बाद का द्रिश उपस्थित होता है. मोच क्या मोची राम का यूही कह दिया गया कथन नहीं है. मोची राम आखिर अपनी भाशा में ही बात कहेंगे पर उनकी इस बात की अर्थ ध्वानी बहुत दूर तक जाएगी. मनुश्यता के छरन का यह संकेत आजादी के पस्चात निरंतर देखने को मिलता है. जहां हर कोई तल्वे चाटते मिल जाएगा. यहां हर एक इनसान बिकने को तयार है. कोई भी किसी का भी जूता बनने को तयार हो जाता है. किसी भी व्यक्ति में विरोध का साहस नहीं बचा है. धुमिल ने मोची राम कविता के माध्यम से उच्च मध्ध एवं निम्नवर्ग के प्रती अपने विजारों को व्यक्ति किया है. मोची राम के पास चक्तियों की थैली जैसा जूता मरमत के लिए आया है. और उसको पहनने वाले का चेहरा चेचक का चुगा हुआ है. मुसीबतों, विपत्तियों, गरीबी, भूख और अभाव के कारण उसके चेहरे पर खाए पिये जैसी रौनक नहीं, चमक नहीं, वह दीन हीन, छीन काए, अस्थी पंजर मात्र है. ऐसी चक्तियों वाला जूता बनने के बाद भी बहुत समय तक चलने वाला नहीं होता है. लेकिन मुची राम के मन में यह विचार आता है कि यह गरीब आदमी नया जूता खरीदने की हैसे नहीं रखता है. मुची राम और ग्राहक की एक ही जाती है गरीबी. धुमिल बताना चाहते हैं कि यहां दो जातियां हैं अमीर और गरीब. बाकी की समस्त जातियां दिखावा हैं. गरीब की ना कोई जाती होती है ना कोई धर्म होता है गरीब स्वयम एक जाती होती है गरीबी की एक मात्र जाती है गरीबी और एक मात्र धर्म है गरीबी यह समझ मोची राम को है यही उसकी वर्ग चेतना है जब वो कहता है कैसे आदमी हो अपनी जाती पर थूखते हो अपनी ही जाती की उपेक्षा करते हो उसकी गरीबी से गरिणा करते हो और फिर वह पुरे मनोयोग से चक्तियों वाले जूते की मरम्मत करने लगता है इस प्रकार मोची राम निम्नवर्ग का प्रतिनिधित्व करता है और चक्तियों की जगह जूते पर अपनी आखे टांकता है आखे टांकना भले ही मुहावरा हो पर यहां तो मोची राम अपनी पूरी समवेदना और सहानुभूती तथा मनोयोग को ही प्रकट कर रहा है मोची राम के पास एक अन्य वर्ग का भी ग्रहक आता है जिसके पास मोची राम के मन में कोई सम्वेदना सहानुभोती नहीं है यह जूता बांध कर आने वाला जूता पहन कर आने वाले वर्ग से अलग है एक अभھाव ग्रस्ट और दूसरा अभः रहित वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है जूतो के माध्यन से वर्गों की पहचान मोची राम से बेखतर कौन कर सकता है यह मोची राम कविता का एक महत्वपुर्ण पक्ष है इससे उच्च और इससे निम्नवर्ग का ग्राहक मोची राम के पास नहीं आता है इससे निम्नवर्ग का आदमी जूता पहनता ही कहां है उसे तो पूरी उम्र हर मौसम और हर रास्ते पर नंगे पैर ही चलना है जूता खरीदने की उसकी हैसियत नहीं है मोची राम अती संपर्न वर्ग और अती बिपर्न वर्ग की बात नहीं करता पर जिस वर्ग को वह जानता है उसके विसे में उसने बहुत कुछ कहा है मध्य वर्ग काम तो मनवाना और पूरा लेता है पर वह महनताना पूरा नहीं देता है महनताने से साफ नट जाता है इतना ही नहीं यह संसकार ही न मध्यवर्ग सड़क पर आती जाती इस्त्रीयों को कामुप्त्रिष्टी से देखता है और अपनी व्यस्तता का ढोंग करता है जूठी व्यस्तता और हडबडी का दिखावा करता है तथा मोची राम को आदेश पर आदेश देकर अधिक काम लेता है मोची राम के पास ऐसे ग्रहक भी आते हैं जो न तो समय के पावंध होते हैं नहीं अकल मंध होते हैं ऐसे ग्रहक अपने सुख और सुविधा को दिखाने के लिए तनिक सी गर्मी में ही मौसम के नाम पर रोना रोने लगते हैं और बार बार पसीना पोचते हैं मोची राम ऐसे मध्यवर्गी ग्राहकों के ब्रती सहानुभूती नहीं रखता बलकि उनकी अजीवो गरीब हरकतों को बड़े ध्यान से देखता है इस मध्यवर्ग के प्रती धुमेल की कविता में यह पंक्तियां है गरजिया की घंटे भर खटवाता है मगर नामा देते वक्त साफ नट जाता है शरीफों को लूटते हो वह गुराता है और कुछ सिक्के फेक कर आगे बढ़ जाता है अचानक चिहुक कर सडक से उचलता है और पटरी पर चड़ जाता है धुमेल ने मोची राम कविता में वरगिये विशमताओं का चित्रन किया है धुमेल का यह मोची राम नगर जीवन की चालाकियों से दूर है धुमिल की कविता में ग्राम बोध और नगर बोध की अलग-अलग इस्थीतियां देखने को मिलती है उनकी कविता में नगर की एक ऐसे मोची का वर्णन है जो चौक से गुजरते हुए देहाती को बुलाकर रबर के तल्ले वाले जूते में तीन दर्जन फुलियां ठोक कर ग्रामिन ग्राहक को डाट डपट कर पैसे वसूल कर लेता है सहानुभूती और प्यार यहां चुलावा हो जाता है पटकथा कविता में कवी कहते हैं सहानुभूती और प्यार अब ऐसा चलावा है जिसके जरिये एक आदमी दूसरे को अकेले अंधेरे में ले जाता है और उसकी पीठ में छूरा भौग देता है ठीक उस मोची की तरह जो चौक से गुजरते हुए देहाती को प्यार से बुलाता है और मरमत के नाम पर रबड के तले में लोहे की तीन दर्जन फुल्निया ठोक देता है और उसके नही नही के बावजूद तपट कर पैसा वसूलता है कवी मानता है कि मनुष्य मनुष्य के बीच भेद बेमानी है कवी मोची राम के माध्यन से कुछ युक्तियां प्रस्तुत करता है इन युक्तियों का सबसे बड़ा तर्किया है कि जाती पाती का समवेदन हींता से कोई सीधा संबंध नहीं होता एक तथा कथी छोटे समझे जाने वाले पेशे और तथा कथी छोटी या नीच समझे जाने वाली जाती से संबंदित व्यक्ति तथा उची जाती के संपन्य व्यक्ति को जीवन के सुख दुख एक से प्रभावित करते हैं वसंत का उल्लाश दोनों को एक सा प्रभावित करता है मोची राम कविता में कवी ने मध्य वर्गिय जीवन की इस्थीतियों को प्रस्तुत किया है कवी ने सभ्यता और नफासत का नकाब ओढ़े व्यक्ति की असलियत का परदा फास करते हुए उसके आचरन का वर्णन किया है उसकी आँखों में लालच है, हाथ में घड़ी है, उसे कहीं जाना नहीं है मगर चेहरे पर बड़ी हरवडी है वह कोई बनिया है या विसाती है, मगर रोब ऐसा कि हिटलर का नाती है मोची राम कविता में समाज के उच्च वर्ग की उपस्तिती देखने को नहीं मिलती है क्योंकि उच्च वर्ग सुधरवाय जूते नहीं पहनता है कविता में उच्छ वर्ग क्यों अनुपस्तिती से कवी का यथार्थवादी दिश्टिकोन पुष्ट होता है इस प्रकार मोची राम कविता में वर्ग चेतना की सार्थक अभिव्यक्ति देखने को मिलती है इसलिए यह कविता विशुध मार्क्स वादी से धानतों की कविता भले ही ना हो किन्तु यहां वर्ग बोध और वर्ग की पहचान असपश्ट रूप से देखने को मिलते हैं यहां जीवन के अनुभव से आई यथार्थवादी दिश्टि है धुमिल की कविताओं में से यह पेशेवर वर्ग की कविता है पेशेवर हाथों के जीवन की कविता है असपश्ट है कि मोची राम अपने वर्ग को समझता है और उससे सहानुभूती भी रखता है मोची राम एक चरित्र प्रधान कविता भी है मोची राम में हमें उसके चरित्र का साहस, सरलता और मनुष्य की सटिक पहचान देखने को मिलती है वह आज की आदमी की जो परिभाशा करता है उसकी अनेक मुद्राएं धुमिल की दूसरी कविताओं में भी देखने को मिलती है मोची राम इन सब की पहचान अपने कारिय व्यपार से ही करता है कविता में पंक्तिया हैं पेशेवर हाथो और फटे हुए जूतों के बीच कहीं न कहीं एक अदद आदमी है जिस पर टांके पढ़ते हैं जो जूते से जहाकती हुई अंगुली पर चोट छाती पर हथोड़े की तरह सहता है एक पेशेवर आदमी की नियती युग की निर्मम बिसंगतियों और क्रूर बिडम बनाओं का चित्रन इस कविता में देखने को मिलता है मोची राम का यह चरित्र आम आदमी का प्रतिनेधित्व करता है इस कविता में आज की मानव नियती की सटिक व्याख्या भी है धुमिल की कविता का यह संसार महानगर की किसी संकरी गली में दबे हुए किसी मध्यवरगिये का संसार नहीं है वह हमारे सामने सडक चराहे पर खेतो कारखानों में जीते जागते और संगहर्स करते हुए मनुष्य का संसार है मोची राम उनहीं में से एक है मोची राम कविता में धुमिल ने जीने के सही तर्क को मोची राम के माध्यम से व्यक्त किया है जीने का यदी सही तर्क हो तो पेशा उसमें बाधा नहीं बनता है प्रकिती का निसर्ग जात सौंदर ये भी पेशे में बाधा नहीं बनता है मोची राम के पेशेवर अनुभव में वसंत का दखल मानो मुक्ती के मारमिक संगेट की तरह है बाबुजी असल बात तो यह है कि जिन्दा रहने के पीछे अगर सही तर्क नहीं है तो राम नामी बेच कर या रंडियों की दलाली करके रोजी कमाने में कोई फर्क नहीं है आप इस वसंत को ही लो यह दिन के ताथ की तरह तानता है पेड़ों पर लाल-लाल पत्तों के हजारों सुर्क तल्ले धूप में सीजने के लिए लटकाता है सच कहता हूँ उस समय रापी की मूट को हाथ में संभालना मुश्किल हो जाता है आँख कही जाती है, हाथ कही जाता है, मन किसी जुझलाए हुए बच्चे सा काम पर आने से बार-बार इंकार करता है जीने के सही तरीके के साथ जीवन की अनुभूतियों को यहां असपस्ट रूप से देखा जा सकता है हमारी ज्यानेंद्रियां और करमेंद्रियां का जीने का सही तर्ग से गहरा संबंध है प्रकिती की रागात मक्ता से हमारी अनुभूतियों का गहरा संबंध है इसलिए मोची राम अपने आजपास के लोगों के चरित्र का सुक्ष्मनेरिश्चन और मुल्यांकन करता है तभी कवी कहता है कि कोई भी पेशा हो उसमें आत्म सम्मान आवश्यक है निस्ठा और इमानदारी से किया गया कोई भी कारे व्यर्थ नहीं रहाता जिंदगी रहने के पीछे यदि कोई तर्क है तो राम नामी बेचना या रंडियों की दलाली करना एक जैसा है मोची राम का जिंदगी जीने का यही तरीका उसे अपने पेशे के साथ एक सम्मु का हिस्सा बना देता है यहसमु समान्यजन का है, मुसीबत, अन्याय और अभहाव की चक्तियों वाले चहरों का है यहसमु समाज व्यक्तिवादी नहीं है, जैसे मोची राम व्यक्तिवादी नहीं है तब ही वह वसंत के आनंद को पूरी जिवंटता के साथ अनुभव करता है मोची राम की यहचेतना उसकी उद्दिगनता विशेस महत्वपोर्ण है इसलिए वह बताता है कि जिन्दगी में नए नए रूप विक्सित होते है मोची राम सच्चाई को जान चुका है जो पेट की आग के कारण डरते हैं वे भी इस सच्चाई को जानते है जो हर अन्याई को चुप चाप सहते हैं जानते समझते वे भी हैं जो इस अन्याई विवस्था को जानकर भी चुप हैं उनकी चुपी का भी अर्थ है वे चुप रहकर भी वास्तविक्ता को समझते हैं जबकि मैं जानता हूँ कि इनकार से भरी हुई चीक और एक समझदार चुप दोनों का मतलब एक है अपनी अपनी चगा एक ही किस्म से अपना अपना फर्ज अदा करते है मोची राम कविता में धुमिल ने जूता, मोची, आदमी आदी नेने विंग्यात्मक प्रयोग कर आदमी की नियती को व्यक्त किया है इस कविता में धुमिल अपने तीखे एहसास को व्यक्त करते है यहाँ जीवन की बिडम बनाओं की भी अभी व्यक्ती हुई है इस कविता में वियंगे की धार इतनी तेज है कि हम असपस्ट देखते है मोची राम हड किसी पर वियंगे करता है अमीर, गरीब, मध्यवर्ग, राजनेती सब ही इसके वियंगे का हिस्सा है धुमिल समाज में व्याप्त सभी वर्गों की विसंगतियों और विडंबनाओं पर वियंगे करते है मोची राम कविता वियंगे बोध की दृष्टी से महत्वपोर्ण है इसमें मोची राम समाज की प्रतिस्ठित और सब भे कहे जाने वाले संपन्य वर्ग पर व्यंगे करता है बाबुजी सच कहूं मेरी निगाह में ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा है मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है जो मेरे सामने मरम्मत के लिए खड़ा है मोची राम का यह चतुर बेवहार प्रतेक वर्ग की चालांकियों को पहचानता है और वह अपनी राय व्यंगे मुहावरे में व्यक्त करता है यह मुहावरा ही वस्तु इस्तिदी की खरी और सार्थक पहचान है मोची राम के कथन में केवल सुक्तियां और मुहावरे ही नहीं है यहां का विकत्य की प्रकिती का भी आकर्शन है मोची राम का एकालाप उसके अपने पेशे के संसकार सूचक शब्दों तथा उपकर्णों के माध्यम से पूरे समाज के संकटों तथा अंतर विरोधों पर जिप्पनी है